नमस्कार, Dreamspiritofcommerce में आप सभी का हार्दिक स्वागत है और आपके साथ मैं हूं राकेश मेवाड़ा। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम B.com सेमेस्टर 3 में कॉर्पोरेट अकाउंट में gujaratuniversity 2020-21 में, मतलब 2021 में जो paper style आने वाली है उसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद वो paper style में आप कौन सी स्ट्रेटजी से प्रिपरेशन करोगे तो आप पूरे नंबर्स या मैक्सिमम मार्क्स कवर कर पाओगे। full marks मतलब पूरे मार्क्स लाने भी इजी है जनरल ऑप्शन की paper style में, और आप कौन सी स्ट्रेटजी से काम करोगे तो आपको मैक्सिमम मार्क्स कवर होंगे, तो उसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि जनरल ऑप्शन की paper style आपको पता ही है, सेक्शन 1 एंड सेक्शन 2 आता है। सेक्शन नंबर 1 आपका 40 मार्क्स का, सेक्शन नंबर 2 10, सेक्शन नंबर 2 में आपको 2 मार्क्स के एक ऐसे 5 MCQ अटेंड करने होंगे और आपको मिनिमम 10 या 12 MCQ देंगे। और सेक्शन नंबर 1 जो है आपका, सेक्शन नंबर 1 उसमें आपको 4 क्वेश्चन देंगे, क्वेश्चन 1, क्वेश्चन 2, क्वेश्चन 3 एंड क्वेश्चन 4, ये चारों में से कोई भी आपको 2 क्वेश्चन अटेंड करने होंगे। तो अब आपको कौन से 2 क्वेश्चन अटेंड करने चाहिए जिससे आपके मार्क्स मैक्सिमम होवे, तो उसके बारे में बात करें तो सबसे पहले मैं बता दूं आपके कॉर्पोरेट में 4 यूनिट है। यूनिट नंबर 1 है गुडविल, પાઘડી માટે છે। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन होगा वो गुडविल में से होगा, यूनिट नंबर 1। यहाँ पे गुडविल में भी आपके पास पूरे 20 मार्क्स कवर कर सके ऐसा सम है, तो आई थिंक इसमें 2 सम नहीं पूछेंगे, इसमें एक ही सम आएगा और वो भी आपका 20 नंबर्स का हो सकता है। 20 માર્ક્સનો દાખલો હશે ગુડવિલમાંથી। तो थियरी आने के चांसेस बहुत कम है गुडविल वाले टॉपिक से। Unit number 2 valuation of shares, શેર્સનું મૂલ્યાંકન, तो उसमें भी बड़ा सम है, तो उसमें से भी डायरेक्ट 20 नंबर्स का सम आ सकता है। उसमें भी थियरी का टेंशन आपको रहने वाला नहीं है क्योंकि वैल्यूएशन शेयर्स का भी सम 20 नंबर्स में पूछ सकते हैं। तो ये 2 सम है, अगर आपको कुछ और नहीं आता तो भी आप ये 2 सम से पेपर क्रैक कर सकते हो, पेपर पूरा कर सकते हो आपको अगर गुडविल आती है तो, क्योंकि वैल्यूएशन शेयर और गुडविल दोनों सेम चैप्टर है, एक चैप्टर में प्लस करो गुडविल में પાઘડીમાં तो वैल्यूएशन शेयर हो जाता है। अगर आपको 2 ही आते हैं तो भी आप यहाँ पे 40 नंबर्स पूरे ला सकते हो। अब हम आगे बढ़े तो यूनिट नंबर 3 जो है हमारा, वो जो है वो चैप्टर आपका क्वेश्चन नंबर 3 से यूनिट नंबर 3 मतलब कि बैंक वाला जो चैप्टर है उसमें, बट बैंक वाले चैप्टर में थियरी भी है, सम भी है, सम भी है, शॉर्ट सम है, मतलब 10-10 नंबर के सम है, या तो एक बड़ा सम बैंक का फाइनल अकाउंट बैंक નો વાર્ષિક હિસાબ પૂછી શકે છે, but I hope short sum पूछेंगे, और शॉर्ट सम पूछेंगे तो यहाँ आपको थियरी अटेंड करनी होगी बैंक वाले चैप्टर में। तो ये ध्यान रखना है आपको कि अगर ये आप अटेंड करोगे, अगर बड़ा सम नहीं पूछा तो शॉर्ट सम होंगे, शॉर्ट सम होंगे तो डेफिनेटली आपको थियरी अटेंड करनी हो सकती है, बट थियरी ना दे और 2 शॉर्ट सम भी दे सकते हैं यहाँ पे, 10-10 માર્ક્સના બે નાના દાખલા આપી શકે છે। कंफर्म नहीं बता सकते कि क्या हो सकता है, या फिर पूरा सम दे दे, बड़ा सम तो 20 नंबर्स का। अब हम जा रहे हैं यूनिट 4, मतलब क्वेश्चन नंबर 4 आपका।
लिक्विडेटर। ये लिक्विडेशन वाला चैप्टर है, उसमें से तो आपका ट्वेंटी नंबर्स का पूरा सम आ जाएगा, बड़ा सम है, એમાંથી વીસ માર્ક્સનો દાખલો આવી જશે। तो अब क्या बेटर है, कौन सी स्ट्रेटेजी से जाना चाहिए? तो सबसे पहले मेरे हिसाब से गुडविल वाला चैप्टर ऑलमोस्ट सबको आता है। उसके बाद वैल्यूएशन शेयर, ये दो परफेक्ट कर देने चाहिए आपको। और वैल्यूएशन ऑफ शेयर में, वैल्यूएशन ऑफ शेयर में जो सम पूछेंगे उसमें गुडविल फाइंड करने वाला टॉपिक नहीं होगा जिसमें गुडविल दे दी होगी। तो आपको याद रखना है ऐसे ही सम रिपीट करने जिसमें गुडविल की वैल्यू दे दी हो और उसके ऊपर से आपको वैल्यूएशन शेयर में जाना हो। तो अगर आपको इसका I am P सम चाहिए तो इसका वीडियो मैं बहुत ही जल्दी ये चैनल पर रखने वाला हूँ। तो आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, बहुत ही जल्द वो वीडियो ये चैनल पे आ जाएगा। ओके, तो पहले मैंने बता दिया वैल्यूएशन ऑफ गुडविल आपको पागड़ी रेडी करवाना चाहिए પછી वैल्यूएशन शेयर, उसके बाद आप बैंक रेडी कर सकते हो या लिक्विडेशन। मेरे हिसाब से दोनों ही इक्वलेंट है बैंक और लिक्विडेशन, तो आपको जो ठीक लगे वो रेडी करो। बट फर्स्ट एंड सेकंड जो मैंने बताया वो रेडी कर दो। मेरे ख्याल से लिक्विडेशन अच्छा रहेगा, क्योंकि अगर ये करोगे तो थियरी का कोई टेंशन नहीं रहेगा। अगर ये करोगे तो हो सकता है थियरी का एक टॉपिक पूछ सकते हैं बैंक वाले चैप्टर में। तो ये थी पूरी स्ट्रेटेजी जिससे आप कॉर्पोरेट अकाउंट में पूरे मार्क्स ला सको, मैंने आपको बता दिया। अगर आपको इसका I am P सम चाहिए तो मैं ये चैनल पे वीडियो रखने वाला हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करो एंड बेल आइकॉन को प्रेस करो। And thank you for watching.